पेट की एक ऐसी बीमारी जो कि आपकी ज़िंदगी बर्बाद कर सकती है। जी हाँ, इस बीमारी का नाम है अलसक रोग। अलसक रोग का मतलब होता है कि एक ऐसी बीमारी होती है जिसमें आपका खाना ना तो ऊपर से निकलता है ना नीचे से निकलता है, कहीं हिलता डुलता नहीं, बस पेट में पड़ा हुआ रहता है। या आप में से ऐसे लोग जो तकलीफ करते हैं कि भाई खाना खा लिया ना तो खाना ऐसे लगता है कि बस वहीं पे अटका हुआ है, ना नीचे की तरफ जा रहा है ना ऊपर की तरफ जा रहा है। तो ये बीमारी बहुत ही ज़्यादा तकलीफ देने वाली बीमारी होती है और हमारे देश में बहुत सारे लोग इस अलसक बीमारी से परेशान हैं। तो ये अलसक बीमारी होती क्या है, क्या-क्या इसमें लक्षण मिलते हैं और किस तरह आयुर्वेद में इसे ठीक करने के लिए बताया गया है, पूरी जानकारी इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का mishraveda में। मेरा नाम है dr arun mishra और मैं एक आयुर्वेदिक एमडी डॉक्टर हूं और मेरी प्रैक्टिस मुंबई के दादर इस जगह पर है। आज हम बात कर रहे हैं ऐसी बीमारी के बारे में जिसमें आपका भोजन पेट में पड़ा हुआ रहता है। इसके चार लक्षण वाग्भट जी बोलते हैं। इस बीमारी को आयुर्वेद में नाम दिया गया है अलसक। अलसक मतलब जैसे कोई आलसी आदमी होता है ना, वो देखो कुछ हिलता डुलता नहीं, बस एक जगह डला हुआ रहता है, उसे कुछ काम करने बोलो तो कुछ भी करने को रेडी नहीं होता। सेम जब आपने जो खाना खाया है वो आपके पेट में जाकर ऐसे ही पड़ा रहे और आपका पेट बोलते कि मुझे कुछ भी काम नहीं करना, मुझे इस खाने को हजम नहीं करना है, नहीं निकालना है, बस यहीं पे पड़े रहने देना है। तो उस बीमारी के लिए आयुर्वेद में वाग्भट जी इसे एक नाम देते हैं। वो बोलते हैं ये बीमारी अलसक बीमारी है, मतलब आपका पेट आलसी हो गया है। तो इसके उन्होंने चार मेन लक्षण बोले कि अगर खाना खाने के बाद आपको ऐसे सिम्टम्स दिखते हैं तो समझ जाओ ये बीमारी आपको है। नंबर वन, खाना ना तो ऊपर की तरफ से आना। सपोज कि आपने खाना खा लिया, खाने के बाद अगर आपको पेट में भारीपन हो रहा है तो बहुत सारे लोग बोलते होंगे कि उनको उल्टी होकर निकल जाता है। इस बीमारी में ऐसा होगा कि खाने के बाद आपको पेट में भारीपन तो लगेगा बट वो निकलेगा बिल्कुल नहीं। आप कोशिश भी करोगे उंगली उंगली डाल के तो भी वो निकलेगा नहीं। दूसरा लक्षण बोलते हैं वाग्भट जी कि ये खाना नीचे से भी नहीं निकलेगा, क्योंकि अगर आपने कोई दवा ववा खा ली और फोर्स करने की कोशिश की तो इतना ज़्यादा आलसी आपका पेट हो गया है कि उसको नीचे से भी नहीं निकलने देगा। तीसरा लक्षण बोलते हैं कि वो खाना पचेगा भी नहीं, कि ठीक है चलो ऊपर से नहीं निकल रहा, नीचे से नहीं निकल रहा, कम से कम हजम तो हो जा, तो वो हजम भी नहीं होगा। और चौथा लक्षण वाग्भट जी ने बोला है कि वो खाना वैसे का वैसे ही, मतलब आठ घंटे हो गए, दस घंटे हो गए, बारह घंटे हो गए, फिर भी हजम नहीं होगा, वैसे का वैसे ही पड़ा हुआ रहेगा। कई लोग ऐसे कंप्लेंट करते हैं कि हमने खा लिया, आठ आठ दस दस बारह बारह घंटा हो जाता है पर वो खाना हजम ही नहीं होता। ये अगर चार लक्षण हैं तो आपको अलसक नाम की बीमारी आपके पेट में हुई है। तो ये बीमारी होती क्यों है? तो वाग्भट जी बोलते हैं कि कुछ कारण हैं इसके, जैसे कि दुर्बल लोग, मतलब ऐसे लोग जो कि कमज़ोर हैं, कोई बीमारी हुई थी, कोई कारण से जिनका शरीर बहुत ज़्यादा वीक हो गया है, या कोई बड़ा एक्सीडेंट हो गया था, कोई पहले बहुत बड़ा बुखार आकर गया, टाइफाइड या फिर चिकनगुनिया ऐसा कुछ हो गया, और जॉन्डिस या ऐसी बीमारियां हो गई और उसके कारण आपका शरीर डाउन हो गया, तब आपको इस तरह की बीमारी हो सकती है।
दूसरा वाग्भट जी बोलते हैं जिनकी अग्नि बाय नेचर ही डाउन है। अब कई लोग ऐसे होते हैं कि जन्म से ही उनका पाचन अच्छा नहीं होता, जन्म से ही उनको पेट रिलेटेड कुछ ना कुछ तकलीफ होती रहती है, ऐसे लोगों के साथ होती है। और एक गलती वो बोलते हैं जो कि मेन कारण है इस तरह की बीमारी होने का, वो बोलते हैं ऐसे लोग जो कि जो नेचुरल अर्जेस होती है, जैसे कि ढकार आना, गैस निकलना, यूरिन पेशाब का सेंसेशन आना, मल का सेंसेशन आना, जो लोग इसे ज़बरदस्ती रोक के रखे रहते हैं कि नहीं अभी मैं पहले शेयर मार्केट का काम कर लूँ, या मैं पहले वीडियो देख लूँ, या मैं पहले कुछ और कर लूँ, उसके बाद लेटरिन बाथरूम बाथरूम तो जाते रहेंगे। तो जो नेचुरल अर्जेस आती है कि नींद आ रही है तब सो नहीं रहे, नींद नहीं आ रही ज़बरदस्ती सो रहे, भूख लगी है तब खा नहीं रहे, भूख नहीं है तब ज़बरदस्ती खा रहे, इस तरह की चीज़ें करते हैं कि जब मोशन आया तब जा नहीं रहे और मोशन नहीं तब ज़बरदस्ती प्रेशर वेशर लगा रहे या उस मोशन को ज़बरदस्ती रोक रहे। इसके लिए संस्कृत में शब्द है वेगावरोध, वेगों को जो रोकते हैं ऐसे लोगों को इस तरह की बीमारियां होती हैं। स्पेशली इसमें दो दोष, वात और कफ, ये दोनों मिलके आपके पेट को बीमार बना देते हैं। तो इसका ट्रीटमेंट क्या है? तो सबसे पहले वाग्भट जी बोलते हैं कि इस तरह की बीमारी में आपको बॉडी की क्लीनिंग करनी चाहिए या शोधन या फिर panchakarma करना चाहिए। तो वो बोलते हैं वमन नाम का एक प्रोसीजर होता है, वचा नाम की एक औषधि, मदन फल और जो सेंधा नमक होता है उसका पानी, वो पिलाकर बोलते हैं कि औषधि पियो पेट भर के और उसको वमन करके निकाल दो। ये आप कोई भी panchakarma सेंटर में आपके नज़दीक में जाके करा सकते हैं कि वो खाना जो ऊपर अटके हुए कुछ नहीं कर पा रहा है तो उसको उस तरह निकाल दो। फिर उन्होंने कुछ फलवर्ती या कुछ ऐसी सपोजिटरी बोली है जो कि अगर मल मार के यहाँ पे आप लगाएंगे तो अपने आप आपका पेट एक्टिव होके वो पेट साफ करके निकल जाएगा। और एक और ट्रीटमेंट वो बोलते हैं कि स्टीम लेना, स्वेदन लेना या फिर स्टीम बॉडी पे लेना, भाप लेना, गर्म भाप लेना, ये भी जो अटका हुआ जो भोजन है आपके चैनल्स को खोल देगा और धीरे धीरे उस भोजन को निकालने में मदद करेगा। तो वाग्भट जी बोलते हैं भाई पहले ये तीन चीज़ें आप कर लो, उस जो जो आपका खाना अटक गया है उसको क्लीन करके लो। तो एक बार क्लीनिंग हो गई तो उसके बाद बोलते हैं कि अब कुछ स्टेप्स का आप फॉलो करो। नंबर वन, फास्टिंग करो या फिर लंघन करो। लंघन में थोड़े से व्यायाम करना भी हो सकता है, धूप में घूमना भी हो सकता है या उपवास करना भी हो सकता है। तब तक करो जब तक आपकी भूख थोड़ी बहुत खुलने ना लग जाए। बिना भूख के अगर आप फिर से खा लोगे तो ये बीमारी और आपकी बढ़ने लग जाएगी। और वो बोलते हैं कुछ औषधियाँ ले लो जो कि आपके शरीर में पाचन बढ़ाने में मदद करे। तो कुछ एक दो मैं घरेलू चीज़ें बोलता हूँ जो आप कर सकते हो। नंबर वन, तक्र या फिर बटर मिल्क जिसको हम बोलते हैं, वो एक कमाल की चीज़ है जो कि अग्नि का दीपन पाचन करती है और जो पेट आलसी हो गया है उस पेट के आलसीपन को ख़त्म करती है। तो आप क्या कर सकते हैं, छाछ ले लीजिए और छाछ के अंदर जो त्रिकटु नाम का पाउडर होता है जिसमें कि सोंठ, जिंजर पाउडर, काली मिर्च, ब्लैक पेपर और पिपली, इस तरह का ये पाउडर मिलता है, त्रिकटु पाउडर, वो दो पिंच और थोड़ा सा शहद डाल के ले सकते हो। खाना खाने के पहले जो अदरक होता है, जिंजर होता है, उसका रस ले लो आधा चम्मच।
और उसके अंदर एक चुटकी सेंधा नमक डालकर वो खाने के पहले यूज़ कर सकते हो। बनी बनाई कुछ मेडिसिन मिल जाती है जैसे कि हिंगू अष्टक चूर्ण या फिर लवण भास्कर चूर्ण, तो ये आधा चम्मच रख लेना चाहिए। और जो भी सपोज कुछ जैसे कि सूप पी रहे हो, मूंग का पानी उबाल कर पी रहे हो या सादा पानी पी रहे हो या कुछ खाना ही खा रहे हो, तो थोड़ा सा खाना खाना, एक चुटकी ये पाउडर खाना, फिर खाना खाना, फिर वन पिंच ये पाउडर खाना, इस तरह की कुछ औषधियाँ ले सकते हो जो कि आपकी अग्नि को बढ़ाने में मदद करेंगी और पेट जो आपका एक्टिविटी नहीं कर रहा उस एक्टिविटी को बढ़ाने में मदद करेगी। और एक तक्रारिष्ट नाम का बना बनाया मेडिसिन मिलता है जो कि अगर आपने कुछ भी खाया तो खाने के बाद ट्वेंटी एम एल वो दवा और थोड़ा सा पानी ले सकते हो। और एक आदत जो आप अपनी लाइफ में डाल सकते हो वो है पान खाना। जी हाँ, पान के ऊपर मैंने ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो डाले हैं। एक बहुत ही सस्ती और ईजिली अवेलेबल दवा है, मीठा पान नहीं, जो कलकत्ता पान, हरा पान होता है वो पान, उसके अंदर चूना लगा के थोड़ा सा सौंफ आप चाहे तो डाल सकते हो। वो वाला पान अगर आप चबा चबा कर खाते हो तो वो भी आपकी अग्नि बढ़ाने में मदद करता है। तो बॉडी क्लीनिंग करा के अगर ये कुछ चीज़ें आप फॉलो करते हो, अगर बहुत ही ज़्यादा पेट में मतलब खाना पड़ा रहता है और गैस अटकी रहती, निकलती नहीं, परेशान हो गए, तो जो हरड़ नाम का पाउडर होता है, हरीतकी, हरड़, हरड़े ऐसे नाम से मिल जाता है, वन फोर चम्मच हरड़ पाउडर, दो चुटकी सौंठ और एक चुटकी सेंधा नमक, चुटकी मतलब पिंच जिसको बोलते हैं, या फिर फाइव हंड्रेड एम जी हरड़ पाउडर, टू फिफ्टी एम जी सौंठ और टू फिफ्टी एम जी सेंधा नमक, ये वाला कॉम्बिनेशन भी मिलाकर आप सादे पानी से ले सकते हो। तो ये सारी चीज़ें जो पेट में अटकी हुई गैस है, आपका पेट एक्टिविटी नहीं कर रहा है, उस एक्टिविटी करने में मदद करेगा। और उसके बाद भी अगर आपको आराम नहीं मिल रहा है तो जैसे कि शुरू में बोला कि पहले बॉडी की क्लीनिंग आप कराइए, एक बार क्लीनिंग करा लेंगे तो उसके बाद ये जो अलसक बीमारी है वो ठीक होने में आपको अच्छा खासा मदद मिलेगा, ऐसा बोलना है वाग्भट जी का अपने सूत्र स्थान जो उन्होंने लिखा है अष्टांग हृदय में उसमें। तो ये वीडियो आपको कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये बीमारी क्या आपने कभी पहले सुनी थी या पहली बार आपने सुनी है वो भी कमेंट करके आप बता सकते हैं। हमसे अगर आप ट्रीटमेंट लेना चाहते हैं तो नीचे नंबर दिया गया है, उस नंबर पे आप कांटेक्ट करके बाकी जो भी आपको जानकारी ट्रीटमेंट के लिए चाहिए वो ले सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।